नमस्कार, मैं हूं अंजलि यादव, आप देख रहे हैं ek news 24। एक लंबे अंतराल के बाद पटना में कोरोना वायरस से संक्रमित दो रोगियों की पहचान की गई। वहीं स्वास्थ्य विभाग ने इसकी पुष्टि करते हुए एक मरीज के जांच का सैंपल आईजीआईएमएस में करवाया, वहीं दूसरे मरीज का सैंपल ईएसआईसी में करवाया। पूरी खबर जानने के लिए देखते रहे यह वीडियो। राजधानी में लंबे समय के बाद कोरोना वायरस से संक्रमित दो मरीजों की पहचान हुई है। एक मरीज केरल की यात्रा करके लौटा है, जबकि दूसरा संक्रमित असम की यात्रा करके लौटा है। स्वास्थ्य सचिव संजय कुमार सिंह ने बताया कि दोनों मरीजों को होम आइसोलेशन रहने का परामर्श दिया गया है। उन्होंने बताया कि एक मरीज के सैंपल की जांच आईजीआईएमएस में और दूसरे के सैंपल की जांच ईएसआईसी अस्पताल बिहटा में की गई। बुधवार को राज्य भर में 2600 सैंपलों की जांच की गई। वहीं स्वास्थ्य सचिव संजय कुमार सिंह ने बताया कि पहला मरीज 29 साल का है, जो गर्दनी बाग का रहने वाला है। उसमें सर्दी खांसी के लक्षण पाए जाने के बाद उसने अपने सैंपल गर्दनी बाग अस्पताल में दिया था। जांच के बाद उसमें कोरोना वायरस पाया गया। उसके परिवार के अन्य सदस्यों की कोरोना जांच कराई जा रही है। दूसरे मरीज बांका का मूल निवासी है, वह पटना में रहता है और असम की यात्रा करके लौटा है। यह मरीज अपने साइनस का ऑपरेशन कराने ईएसआईसी अस्पताल बिहटा गया था, जहां उसकी जांच कराई गई तो वह कोरोना पॉजिटिव पाया गया। उन्होंने बताया कि जीनोमा सीक्वेंसिंग के बाद ही पता चलेगा कि दोनों में कोरोना पॉजिटिव का कौन सा वेरिएंट है। स्वास्थ्य सचिव ने बताया कि सभी जिलों में कोरोना आरटीपीसीआर जांच करानी है। सभी अस्पतालों को आवश्यक दवा, उपकरण, ऑक्सीजन सिलेंडर, नेबुलाइजर और पीएसए प्लांट को एक्टिव रखना है। अभी इसको लेकर सभी जिले व मेडिकल कॉलेज में अलर्ट रहने का निर्देश दिया गया है। फिलहाल कोरोना को लेकर किसी प्रकार का घबराने की आवश्यकता नहीं है। उधर दरभंगा में कोरोना वायरस और इसके संक्रमण को लेकर एक बार फिर अलर्ट की स्थिति आ गई है। मास्क, ऑक्सीजन सिलेंडर, दवा व अन्य आवश्यक वस्तुओं के साथ तैयार रहने और उसके भंडारण का निर्देश दिया गया। कोरोना के नए जे एन वन सब वेरिएंट के मद्देनजर जिले में आरटीपीसीआर व एंटीजन जांच कराने को कहा गया। जिले में इसे लेकर तैयारी शुरू कर दी गई है। हालांकि सीएस कार्यालय के पास आरटीपीसीआर किट प्रचुर मात्रा में उपलब्ध नहीं है, इसे उपलब्ध कराने के लिए पत्राचार किया गया। Civil surgeon doctor Anil Kumar Sinha ने बताया कि घबराने की आवश्यकता नहीं है, सावधानी बरतनी आवश्यक है, तभी सुरक्षित रहा जा सकता है। स्वास्थ्य विभाग कोरोना से निपटने के लिए तैयार है। ऑक्सीजन, दवा, जांच आदि की सुविधाएं उपलब्ध है। स्वास्थ्यकर्मी को ट्रेंड किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि अनुमंडल अस्पताल में सभी आवश्यक उपकरण व्यवस्थित है। पीएचसी में प्रत्येक दिन 25 लोगों की आरटीपीसीआर जांच का निर्देश दिया गया है। रेलवे स्टेशन, बस पड़ाव आदि जगहों पर 1000 लोगों की एंटीजन किट से जांच की जाएगी। कोरोना के नए सब वेरिएंट से निपटने के लिए उत्तर बिहार के सबसे बड़े स्वास्थ्य संस्थान डीएमसीएच में तैयारी कर ली गई है। इस खबर में बस इतना ही। ऐसी ही जानकारी के लिए जुड़े रहे हमारे साथ ek news 24।
अगर आप हमारे इस वीडियो को यूट्यूब के माध्यम से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे इस वीडियो को Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।